नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
रामनवमी के अवसर पर बिहार के सासाराम और नालंदा के जिला मुख्यालय बिहारी शरीफ में भड़की सांप्रदायिक हिंसा को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश ने किसी की साजिश बताया है। शनिवार को घटना के संबंध में प्रतिक्रिया देते हुए मुख्यमंत्री ने पत्रकारों से कहा कि ऐसी घटनाएं काफी दुखद है, ऐसा कभी नहीं होता था, ये नेचुरल नहीं है, जरूर किसी ने गड़बड़ी की है। ऐसे में हमने पूरी तरह से जांच करने के आदेश दे दिए हैं, दोषियों पर सख्त कार्रवाई होगी। मुख्यमंत्री ने कहा, ऐसी घटनाओं से तकलीफ होती है, पहले तो कभी ऐसा नहीं होता था। बड़ी शांति से हम लोग हर त्यौहार मनाते आए हैं, लेकिन अब पता नहीं ऐसी घटनाएं क्यों हो रही है। ये नेचुरल नहीं है, किसी ने जरूर कोई गड़बड़ी की है। सामान्य रूप से ऐसी घटनाएं यहाँ नहीं होती थी। ऐसे में मैंने पूरे मामले की ठीक तरह से जांच करने को कहा है, ताकि पता चल सके कि आखिर ऐसा होने के पीछे क्या कारण है। वहीं सासाराम में बीजेपी द्वारा आयोजित कार्यक्रम, जिसमें केंद्रीय मंत्री अमित शाह शामिल होने वाले थे, स्थगित होने के संबंध में पूछे जाने पर उन्होंने कहा, उन्हें इस संबंध में कोई जानकारी नहीं है। वहीं बीजेपी की सुरक्षा नहीं देने के कारण कार्यक्रम को स्थगित करने के आरोप को खारिज करते हुए उन्होंने कहा कि ये बातें बिल्कुल गलत है। राज्य सरकार की ओर से केंद्रीय मंत्री के आने पर जो कुछ किया जाना चाहिए वो सब कुछ किया जाता है। उन्होंने कहा, अब बीजेपी अपना कोई कार्यक्रम करेगी तो मैं क्या करूं? वे अमित शाह क्यों आ रहे थे और क्यों नहीं आ रहे हैं, इससे हमें क्या मतलब। अब कोई सरकारी कार्यक्रम तो था नहीं, लेकिन राज्य सरकार की ओर से केंद्रीय मंत्री के आने पर जो कुछ किया जाना चाहिए वो सब कुछ किया जाता। उनके आरोप गलत हैं। गौरतलब है कि नालंदा और सासाराम में रामनवमी के अवसर पर निकाली गई शोभा यात्रा के दौरान सांप्रदायिक हिंसा भड़क गई। दोनों जगहों पर जमकर हिंसा हुई। परिणाम स्वरूप धारा 144 लागू कर दी गई। साथ ही इंटरनेट सेवा भी बंद कर दी गई है। धारा 144 लागू होने के कारण सासाराम में बीजेपी द्वारा आयोजित किए जाने वाले कार्यक्रम को स्थगित किया गया है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।